थोड़ा सा पिक्चर क्लियर करिए, बताइए भाई, ये बड़ा कंफ्यूजन फैल गया है, कौन कहाँ जा रहा है, क्या खबरें हैं।
चल रही है।
सपा की जो आज सेकंड उनकी एमएलएज की सेकंड मीटिंग थी, उसमें ऐसी चर्चा है कि काफ़ी एमएलएज मिसिंग हैं, कोई सात कह रहा है, कोई आठ कह रहा है, कोई दस कह रहा है। क्या एक्चुअल सीन है, आपको क्या लगता है कल क्या होने वाला है वोटिंग में?
देखिए, चुनाव तो बहुत कांटे की लड़ाई का हो गया है और कहा जाए तो ये रात बड़ी कयामत की है, बहुत भारी है। और राज्यसभा और एमएलसी के चुनाव में हमेशा लैला और थैला इनका खेल चलता रहा है और ये दोनों आज की तारीख में भाजपा के पास हैं। तो संजय सेठ नाम से ही सेठ है, सेठ महाजन तमाम बार बैकडोर से एंट्री लेते रहे संसदों में। इस देश में तमाम ऐसे चुनाव हुए हैं। तो क्या चमत्कार होगा कल, ये तो देखिए सामने आएगा। लेकिन ये जरूर है कि आज SamajwadiParty की मीटिंग में कई सारे विधायक नहीं पहुंचे। हो सकता है कुछ ने अपने नेतृत्व को बताया हो, लेकिन कुछ ऐसा भी है कि अगर राकेश सिंह या अभय सिंह वो आज नहीं आए मीटिंग में, पूजा पाल नहीं आई गौरीगंज से और अमेठी से महाराजी देवी नहीं आई, तो अमेठी और रायबरेली का समीकरण तो बीजेपी ने साध लिया, क्योंकि मनोज पांडे को लेकर भी चर्चा है कि वो नहीं पहुंचे। कितने ऐसे नाम हैं जो नहीं पहुंचे, लेकिन इसमें अमेठी और रायबरेली के विधायक ज्यादा हैं। एक पश्चिमी, एक बुंदेलखंड से भी नाम आ रहा है। तो ये सब नहीं आएंगे या किन्हीं कारणों से नहीं आए, क्रॉस वोटिंग के चक्कर में नहीं आए, ये तो कल खुलासा होगा। लेकिन आज जिस तरह से राजभर बयान दे रहे हैं कि राज्यसभा के लिए रात अंतिम है, उसे लग रहा है कि राजभर को मंत्री बनाए जाने कोई डेट मिल गई है। वो खुद ही पहुंच गए राजा भैया के यहाँ मुलाकात करने कि साथ आओ, माहौल बना हुआ है। तो उन्होंने भी दे दिया कि भाई देखिए, मैंने कहा कि पूंजीपतियों का, उद्योगपतियों का, थैली साहों का इस तरह के चुनाव में बड़ा उपयोग होता रहा है। तो रेट की बात जब आती है तो एक बार महाराष्ट्र विधानसभा परिसर में एक नारा लगा दिया विधायकों ने कि पचास खोखे एकदम ओके। यहां पर शायद उतना ना हो, छोटा नारा हो, पांच खोखे एकदम ओके, लेकिन पता नहीं इस पर बात बनेगी कि नहीं बनेगी।
अरे कौन पांच पूछ रहा है यहाँ, इतना नहीं मिलेगा, पांच तो ज्यादा है।
अब अब बड़ी बात बड़ी बात यह है कि कांग्रेस के एक विधायक हैं फरेंदा से वीरेंद्र चौधरी, कहीं वो ना पवित्र हो जाए आखिरी वक्त में, ये भी इनको बचाए रखना है।
हम्म, अच्छा,
बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो आज आशंका पैदा कर रही हैं कि बीजेपी के पास इस समय ताकत है, उनके पास देने की भी स्थिति है और उनको लोकसभा चुनाव में भी वो एडजस्टमेंट की बात भी कर सकते हैं।
हम्म।
आगे आने वाले विधान परिषद के चुनाव में अगर कोई सदस्यता जाएगी तो वादा कर सकते हैं।
तो आपको क्या लगता है SamajwadiParty के 6, 7, 8 कितने एमएलए क्रॉस वोट कर सकते हैं, और अगर क्रॉस वोट करेंगे, व्हिप लागू है, क्या सदस्यता पर खतरा होगा अथवा नहीं होगा?
देखिए, व्हिप बहुत कड़ाई से लागू होता है राज्यसभा के चुनाव में। इसमें अध्यक्ष बहुत दिन तक बचा नहीं पाएंगे, मैक्सिमम छह महीने में सदस्यता चली जाएगी अगर कोई क्रॉस वोटिंग करेगा। लेकिन पांच वोट से कम पे बीजेपी शायद मानेगी नहीं, वो लगी है जुगाड़ में कि SamajwadiParty के पांच वोट तोड़े जाएं।
हम्म।
अब बीजेपी ही खाली तोड़ेगी कि सपा भी बीजेपी में तोड़ेगी, या सपा भी बीजेपी के सहयोगी दलों में कुछ तोड़ेगी, और कितने पे तोड़ेगी, एक वाले को तीन पे तोड़ेगी कि दो वाले को पांच दे देगी, ये सब भी है।
पर दुबे जी तो कसम खा रहे हैं कि नहीं, 9 एक साथ है, इकट्ठे वोट डालेंगे।
ब्रजेश जी, विधायक जानते हैं, देखो अपने यहाँ कहा जाता है गुजरा गवाही और लौटा बाराती, कल का बाद इनका कोई पूछे ना वोट देने के बाद। आज जो मिल, आज तो देखो सबकी दावत है, अभी भाजपा अलग दावत कर रही है, सपा अलग कर रही है।
हाँ, ये पीयूष बार बार कह रहा है कि जो है वो दावत खा रहे हैं, दावत खा रहे हैं।
हाँ, भोजन तो चल रहा है गर्मा गर्म, लेकिन अटैची रात में ही पहुंचेगी जहां पहुंचना होगा, और आज जो मिलना है मिल जाएगा, नहीं कल किसको कौन पूछेगा।
हम्म।
तो जो कुछ मिलना है वो सब आज ही है। और विधायक जो बहुत अपने आप को कह रहे हैं भाई कि हम एकदम इंटैक्ट हैं, यही रोए हैं पाँच साल और दो साल कि हमारी सुनी नहीं जाती जिले में, डीएमएसपी सुनता नहीं, फिर जाके रोएंगे, चार छः दिन से पूछ हो रही है। तो ये तो हमेशा की रीत रही है, लेकिन आज से नहीं सदियों से ये बात चली आई है कि वफादार सिर्फ जानवर रहा है, जो बेजुबान है वो वफादार रह सकता है, पल पल रंग बदलने वाला इंसान कभी वफादार नहीं हो सकता। तो ये विधायक हो, सांसद हो या और नेता हो, ये तो हमेशा से पाला बदल सकते हैं, कभी भी बदल सकते हैं, किन्हीं दबाव में, परिस्थिति में, लालच में, प्रलोभन में ये बदलाव कर सकते हैं।
एक चीज आप मुझे बताओ कि SamajwadiParty अपने एमएलएज को इंटैक्ट रखने में नाकाम है, ये बात है, या फिर बीजेपी का प्रभाव ऐसा है कि सर्टेन कुछ खास खास एमएलएज को वो तोड़ लाई, वो टूटने को बेचैन रहे होंगे तभी तो तोड़, तभी तो वो आ रहे होंगे ना।
वो खुद टूटना चाह रहे होंगे।
ब्रजेश जी, ये अगर ये टूट ना होती तो ये धोखेबाजी और विश्वासघात शब्द कहें किताबों में लिखा जाता, इसकी उपयोगिता ही ना रहती। आज फिर इस पर बात हो रही है। देखिए, टूटने के बहुत सारे कारण होते हैं। किसी को अपना व्यापार बचाना है, किसी को आगे टिकट पक्का हो जाएगा, किसी को मंत्री पद का आश्वासन मिल जाएगा, किसी को छापा और रेड से बचना है। तो बहुत सारी चीजें होती हैं। तमाम कहानियां अतीत में रही हैं सियासत में। आज के दौर में कोई नेता ऐसा नहीं है जो बिना सत्ता के रहना चाहे। विपक्ष की राजनीति बहुत कठिन हो गई है, आंदोलन के दौर समाप्त हो चुके हैं, कोई जेल नहीं जाना चाहता, तो फिर क्या करेगा आदमी? तो यही सब तो रहेगा।
जी वीरेंद्र जी, जी।
वैसे कहा गया है कि पहले कहा जाता था कि इतिहासों के कालखंड में जो चुप पाए जाएंगे, द्रौपदी के चीर हरण में जो चुप पाए जाएंगे, इतिहासों के कालखंड में सब कायर कहलाएंगे। लेकिन अब इन सब चीजों की किसी को परवाह नहीं है, चाहे कायर कहो चाहे दल बदलू कहो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन आज का जो जमाना है उसमें इतना जरूर है कि जब दोस्त शामिल हो जाए दुश्मन की चाल में, तो शेर भी फंस जाता है मकड़ी के जाल में। सुनिएगा कि अब तो लोग बस नकाब लिए फिरते हैं, रौब रुतबा और रईसी की चाहत है सबकी। अब तो सबके सब खाली हाथ लिए फिरते हैं, और किसको किससे मोहब्बत है ये तो पता नहीं, मगर नादान परिंदे प्यास लिए फिरते हैं।
पीयूष सुनना जरा। हाँ जी,
और मैं ये जंग जीत भी जाऊंगा, लेकिन यारों हम अपनी ही कतार में कुछ गद्दार लिए फिरते हैं।
बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और रात में भी नज़र बनाए रखिएगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश की राजनीति में रात में ही कई बड़े बड़े कांड हुए हैं।